हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम हुसैन है, स्वागत है आपका हमारे चैनल pharma lectures में। आज का video बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है आपके सेमेस्टर एग्जाम्स के लिए, because आज के इस video में हम बात करने वाले हैं जो आपको biostatistics के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस प्रोवाइड किए थे उसी का सॉल्यूशन video लाया हूँ, जिसमें ये video देख के आपका unit 2 जो है वो अच्छे से कवर अप हो जाता है। और unit 2 जो है वो और थर्ड यूनिट जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से भर भर के क्वेश्चंस आते हैं। कौन कौन से टॉपिक्स पे क्वेश्चन आते हैं पहले हम उनको देखेंगे। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि एकदम टाइम कम बचा है, आपको भी पता है, जिसमें थर्ड फोर्थ फिफ्थ तीन यूनिट बची है, जिसमें फोर्थ और फिफ्थ तो आपका होना हो जाना चाहिए क्योंकि दो दो क्वेश्चन है और मेनली वो थ्योरी पोर्शन से है। अगर आपको जो है थ्योरी पोर्शन से भी कोई टॉपिक पे आ, है कि ये समझ नहीं आ रहा, जो मैंने आपको नोट्स प्रोवाइड करवा रखे हैं टेलीग्राम पे, मैं आपको ले चल के दिखा देता हूँ। सो, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो ये हमारा टेलीग्राम का चैनल है और यहाँ पे biostatistics का सारे यूनिट्स अवेलेबल है। अब क्या है कि यहाँ पे जो थर्ड फोर्थ फिफ्थ, यहाँ से आपका जो काम रहेगा कि थर्ड फोर्थ फिफ्थ यूनिट से जो भी थ्योरी पोर्शंस हैं, न्यूमेरिकल्स हैं, आपको अपने से ट्राई करना है यहाँ से देख करके। अगर नहीं हो पाता है तो आपको इसी video के अंदर कमेंट करना है, because इतना पॉसिबल नहीं है कि इतने जल्दी से ये तीनों यूनिट कवर अप मैं करवा दूँ। ये हो सकता है कि अगर आप मेरे को वो टॉपिक्स बता दो तो मैं यहाँ पर टेलीग्राम पर एकदम सिंपल लैंग्वेज में, आपको पता ही है कि कितना सिंपल लैंग्वेज में मेरे नोट्स होते हैं, तो मैं यहाँ पर उसको अवेलेबल करवा दूँगा, चाहे वो थ्योरी का टॉपिक हो या फिर वो न्यूमेरिकल का हो, जिससे आप इजीली आप कर लोगे। तो आपका काम तो ये है कि थर्ड फोर्थ फिफ्थ यूनिट जो है अपने से करना है, बट आप कमेंट करके बताइए। जैसे कि अभी यूनिट थर्ड के स्टार्टिंग वाला ही टॉपिक्स है, बहुत सारे टेस्ट हैं, तो वो वो भी मैं कवर अप करवा दूंगा। जो भी टेस्ट में न्यूमेरिकल्स में दिक्कत आए तो वो मैं आपको यहीं पे टेलीग्राम पे प्रोवाइड करवाऊंगा, तो आप कमेंट कर दीजिएगा। अब आते हैं unit 2। सो, तो unit 2 से जो इम्पॉर्टेंट बनता है तो एक तो least Square method से क्वेश्चन आना चाहिए, ये एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक है और हर बार देखा गया कि ऑलमोस्ट टाइम यहाँ से आता है। वहीं पे probability distribution की अगर हम बात करें तो यहाँ से binomial distribution तो बार बार देखा है, बट Poisson Distribution का उतने सारे मैंने क्वेश्चंस भी नहीं देखे कि किस तरीके से और क्वेश्चंस बनते हैं। बाइनोमियल का तो पता है कि दो तरीके से यहाँ से क्वेश्चंस बनाता है ए के टी ओ, वो मैं अभी आपको सॉल्यूशन में दिखाऊंगा इसके ऊपर के जो न्यूमेरिकल्स है, because वो क्वेश्चन पेपर से ही लिए गए हैं। और पॉइजन भी इंपॉर्टेंट है, बाइनोमियल तो है इंपॉर्टेंट। इसके अलावा सैम्पलिंग, सैम्पलिंग और हाइपोथेसिस टेस्टिंग दोनों इंपॉर्टेंट है, बट दो में से एक ही क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। अदरवाइज हाइपोथेसिस टेस्टिंग ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसे दे सकता है, और सैम्पलिंग भी इंपॉर्टेंट है, ऐसा नहीं कह सकते कि उसको छोड़ दें, because बहुत सिंपल है, आप एक बार पढ़ोगे तो ये सब हो जाएगा। अब आते हैं पैरामीट्रिक टेस्ट, जिसमें t test और anova, anova बहुत यहाँ से इंपॉर्टेंट है और t test भी इंपॉर्टेंट है। और यहाँ से आपको तो पता ही है वन वे और वन सैंपल जो t test में है, और anova के अंदर वन वे टू वे है, वो अच्छे से कर लेना है। एप्लीकेशंस पे फोकस करना है आपको, एप्लीकेशन ज़रूर वो पूछेगा अगर ये क्वेश्चन देगा तो।
तो ये हो गया डिस्कस करना था। अब आते हैं एक एक करके सॉल्यूशन देखते हैं। सबसे पहले कौन सा क्वेश्चन है, तो यहाँ पे आपको डायरेक्ट क्वेश्चन आया हुआ था ये, और सेम टू सेम मैंने उतार दिया कि analyse the purpose of curve fitting. पहले तो पर्पस बताओ कर्व फिटिंग का, उसके बाद बताओ कि ए फिट अ स्ट्रेट लाइन, एक स्ट्रेट लाइन फिट करना है आपको। ये रहा इक्वेशन, एक्स और वाई दिया हुआ है, तो उसके ज़रिए जो है एक स्ट्रेट लाइन फिट करो। बिकॉज जो आप ये ग्राफ फिट करोगे ना तो आपका कुछ इस तरीके से ग्राफ बन रहा है, इस तरीके से, ये कुछ ऐसे, ये ना कि स्ट्रेट नहीं बन पा रहा, तो उसी को हमें फिट करना है least Square method से। तो देख लेते हैं कैसे होगा, तो उसके आसपास वाले टॉपिक्स भी हम देख लेंगे। सबसे पहले आते हैं कर्व फिटिंग। कर्व फिटिंग का पर्पस क्या है, तो कर्व फिटिंग हम करते हैं एक तरीके से इसका ये पर्पस है कि हम प्रेडिक्ट कर सकते हैं फ्यूचर डाटा को, स्टॉक मार्केट में जो प्रेडिक्शंस है, इसके अलावा कोई भी ट्रेंड है उसको हम पता कर सकते हैं उसके जो डाटा से हम आगे वाले डाटा को निकाल करके। और उसके अलावा कैलिब्रेशन ऑफ इंस्ट्रूमेंट, इंस्ट्रूमेंट जो है वो प्रॉपर काम कर रहा है, उसका इंटरपोलेशन और एक्स्ट्रापोलेशन, इसके अलावा model assessment, dose response relationship, इन सब में इनका यूज़ किया जाता है। ये पर्पस बताने थे। अब आते हैं कि कैसे आप करोगे। ये रहा वो जो इन्होंने इक्वेशन दिया हुआ है, एक्स और वाई की वैल्यू जो दी हुई है वेरिएबल्स का, तो ग्राफ ऐसा फिट होगा, बट हमें जो है स्ट्रेट फिट करना है बाय कर्व फिटिंग यानी least Square method से। तो जो least Square method है ना, इसको हम यूज़ करते हैं डिटरमाइन करने के लिए रिग्रेशन इक्वेशन। अगर ये रिग्रेशन इक्वेशन हमें मिल जाती है तो हम जो है कर्व फिट कर सकते हैं, और जो वो कर्व फिट होगा ना वो एकदम बेस्ट फिटिंग कर्व होगा इस मेथड से। तो इसके लिए ना यहाँ पे दो फॉर्मूले हैं, दो फॉर्मूले हैं और दोनों सिंपल हैं, एक जैसे ही हैं। फोकस आपको ये रखना कि पहले बात तो ये फॉर्मूले आए कहाँ से हैं। तो स्ट्रेट लाइन का जो फॉर्मूला है हमें पता है, हम ऑलरेडी पहले से पढ़ते हुए आ रहे हैं, y equal to M X plus C. इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ, A X equal to A plus B X. तो जो ये इक्वेशन है इसी से जो है ये हमने इक्वेशन बनाई है, पहले हमने बनाई है इस इक्वेशन से y equal to M X plus C से x equal to A plus B Y, और यहाँ पे एक y के लिए हमने ले लिया a प्लस बी एक्स। यहाँ पे जो ये y देख रहा हो ना, इसकी जगह पे जो है जनरली हमने यहाँ पे x यहाँ पे पुट किया और यहाँ पे y किया और पूरा इक्वेशन वही है। अब क्या है कि जो रिग्रेशन इक्वेशन है x ऑन y और रिग्रेशन इक्वेशन है y ऑन x, क्वेश्चन में कभी कभार ए के टी ओ डाल देता है कि least Square method तो यूज़ करो बट x ऑन y वाला least Square method यूज़ करो, या फिर y एक्स की जगह पे y फिट करके आप least Square method यूज़ करके ये क्वेश्चन को सॉल्व करो। तो ये आपको समझ आ गया। क्वेश्चन में अगर नहीं दिया है x ऑन y या y ऑन x तो आप दोनों में से किसी पे भी कर सकते हो, जैसे कि अभी वाले क्वेश्चन में नहीं दिया हुआ था, जो कि लास्ट ईयर हाल ही में ये क्वेश्चन आया था। तो अब आते हैं, तो आपके पास जो पहला इक्वेशन है x equal to A plus B Y, ठीक है, और यहाँ पे हमने क्या किया है, x पुट किया है यहाँ पे वाई लेकर के, तो y equal to A plus B X, ये दो इक्वेशन आप समझ गए होंगे। अब क्या करना है, सबसे पहले आपको सिग्मा, सिग्मा सब जगह लगाना है। क्या होता है कि जब पहली बार आप सिग्मा लगाओगे ना तो x के पास सिग्मा आ जाएगा और b सिग्मा y, यहाँ पे भी सिग्मा आ जाएगा, बट यहाँ पे जो a के पास आएगा ना वो डायरेक्ट n आएगा। तो ये बस आपको ध्यान रखना है फर्स्ट स्टेप में। और सेकंड स्टेप में क्या करना है, x से मल्टीप्लाई करना है। जब x से मल्टीप्लाई करोगे ना तो जो सिग्मा यहाँ पे आना चाहिए था जो कि n आ चुका है, वहाँ पे अगेन सिग्मा आ जाएगा। बस ये छोटा सा आपको दिमाग में रखना है कि जो सेकंड स्टेप और थर्ड स्टेप, बिकॉज ये दोनों ही फॉर्मूले इंपॉर्टेंट है और ये दो फॉर्मूले इंपॉर्टेंट है, इन दोनों से ही हम अपना जो है वो स्ट्रेट लाइन फिट कर पाएंगे। तो ये आपको समझ आ गया होगा। सबसे पहले स्टेप में मल्टीप्लाई किया सिग्मा से और सेकंड वाले में जो है हमने मल्टीप्लाई किया x से। जब भी x से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे सिग्मा वापस आ जाएगा और जब सिग्मा से मल्टीप्लाई करेंगे तो a के पास जो है वो n आएगा। सेम ऐसे ही यहाँ पे सिग्मा से मल्टीप्लाई किया तो यहाँ पे n आ गया और यहाँ पे जो है वो फाइनली हमारा सिग्मा आ जाता है जब हम y से मल्टीप्लाई करेंगे यहाँ पे। तो तभी तो यहाँ पे x के साथ y आ गया और यहाँ पे y आ गया, यहाँ पे भी y आ गया, यहाँ पे x x x आ गया। तो समझ आ गया होगा। तो अब आते हैं क्वेश्चन पे। तो क्वेश्चन डायरेक्ट ये ऐसा मिलेगा आपको, आपने एक फॉर्मूला चूज़ किया बिकॉज क्वेश्चन में मेंशन नहीं था। और ध्यान रखना है कभी भी आप ये क्वेश्चन करोगे तो ए और बी की वैल्यू आपको निकालनी है। ए और बी के लिए ही तो ये दोनों इक्वेशन की हमें ज़रूरत है, ये दोनों इक्वेशन होगा तभी हम दोनों की वैल्यू निकाल पाएंगे। तो सबसे पहले हमने एक फॉर्मूला चूज़ कर लिया अपने according, y equal to A plus B X, और जब हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे सिग्मा से तो ये आएगा और एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे ये आएगा। तो दोनों में देखते हैं सिग्मा वाई और sigma X, sigma X, sigma X square होगा, यहाँ पे स्क्वायर लगा दीजिएगा, और यहाँ पे सिग्मा एक्स वाई, ये सारे हमें निकालने हैं। कैसे निकालेंगे, x की जगह पे हमने वैल्यू पुट किया, y की जगह वैल्यू पुट किया। अब क्या होगा, इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे एक्स वाई आ जाएगा और x का स्क्वायर करेंगे तो ये आ जाएगा, और दूसरा फॉर्मूला यूज़ करते तो y का स्क्वायर का भी कर लेते हैं ताकि y वाला आ जाता, और नीचे जब सम करेंगे तो सिग्मा आ जाता है, आपको पता ही होगा, मैंने अभी बता रखा था सिग्मा एक्स मतलब एक्स का हमने सारे वैल्यू ऐड कर दिया है, तो सारे वैल्यूज यहाँ पे आ जाएंगे। उसके बाद फाइनली हमने जो ये दो इक्वेशन थे ना, सिग्मा वाई, तो सिग्मा वाई कितना है यहाँ पे देखो, सिग्मा वाई है 16.9, तो यहाँ पे हमने क्या किया है सिग्मा वाई 16.9। अब यहाँ पे एन ए है, तो एन कितना है, एन आपको पता ही है टोटल कितने नंबर है, एक दो तीन चार पाँच, एक दो तीन चार पाँच, टोटल पाँच है यहाँ पे। मैंने कितना लिख दिया यहाँ पे, हाँ पाँच लिखा है, ठीक है। तो यहाँ पे पाँच लिख दिया। उसके बाद यहाँ पे जो है B sigma X, sigma X कितना है, तो सिग्मा एक्स है टेन, तो टेन के साथ अब बी जो है वो एज इट इज़ ऐसे ही रख दोगे। वैसे ही नीचे वाले फॉर्मूले में सिग्मा एक्स वाई हमने निकाला 48.1, उसके बाद टेन ए अब ये टेन ए कैसे आया, तो सिग्मा एक्स जो है वो कितना हमने निकाला, टेन निकाला, इसीलिए अब यहाँ पे जो है वो थर्टी, क्योंकि सिग्मा एक्स स्क्वायर जो है वो थर्टी है। बस आपने इतना लिखा, अब आपके इजीली सॉल्व हो गया, आप कुछ भी दिक्कत नहीं है, बस इतना ही आपको करना था। अब सिंपल से आपको क्या करना है, ए या फिर बी किसी एक को निकालने के लिए आपको मल्टीप्लाई करना होगा। तो मैंने क्या किया, यहाँ पे बी को हटाता हूँ और ए निकालता हूँ, इसलिए मैंने क्या किया कि थ्री से मल्टीप्लाई किया और यहाँ पे जो है फाइनली थर्टी आ जाएगा और ये कट जाएगा और यहाँ पे फिफ्टीन और यहाँ पे फिफ्टी पॉइंट सेवन। तो हम यहाँ पे ए की वैल्यू निकाल लेंगे twenty six point two point six by five और यहाँ पे जीरो पॉइंट फाइव टू आ जाएगा। तो ए की वैल्यू आ गई। अब किसी भी इन दोनों में से एक इक्वेशन में डाल दो, जो ये दो इक्वेशन देख रहे हो ना, इनमें से किसी एक में पुट करो और आ जाएगा बी की वैल्यू। तो बी की वैल्यू के लिए हमने क्या किया, एक इक्वेशन लिया, उसमें हमने बी की जो वैल्यू आई थी ए की वो डाल दी ताकि बी की वैल्यू आ गई। अब आ गया ए और बी, बस वही करो, ए प्लस बी एक्स था तो ए की जगह वैल्यू पुट की, बी की जगह वैल्यू पुट करी, आ गया, ख़त्म। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, ये है probability distribution. प्रोबेबिलिटी <clears throat> समझते हो ना, एक जो हम टॉस करते हैं कितना चांसेस है आने का हेड, कितना चांसेस है टेल, प्रोबेबिलिटी वही होता है कि हेड आएगा टेल आएगा। तो probability distribution क्या है, मतलब प्रोबेबिलिटी को हमने बांट दिया। बांट देना एक तरीके से इन द सेंस कि हमने एक कॉइन है, इस कॉइन से जो आएगा वो हेड भी आ सकता है टेल भी आ सकता है। तो हमने दो बार इसको उछाला, तो दो बार उछालने से ये होगा कि पहली बार हेड और फिर टेल आएगा, या फिर हेड आ गया तो दूसरी बार हेड आ सकता है, या फिर पहले टेल आ गया फिर हेड आए, या फिर टेल आ सकता है और टेल आ सकता है। तो और वही सही हम तीन बार उछालेंगे तो और ज़्यादा ये डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। मतलब probability distribution मतलब किनका आने का चांसेस है वो हमने डिस्ट्रीब्यूट कर दिया, और फिर हम जो है वो यहाँ पर मार्क्स देने लग जाएंगे और सिक्का को उछाल कर कि इसका आने का ज़्यादा चांसेस है। तो यही है probability distribution मेनली। <clears throat> और probability distribution refer to a mathematical function या फिर रूल है जो डिस्क्राइब करता है प्रोबेबिलिटीज़ को, जो आना है, एक इवेंट हो रहा है, मतलब सिक्के उछाले जा रहे हैं जिसमें पॉसिबल आउटकम्स है कि हेड ज़्यादा आएगा उछालने पे, दस बार उछालेंगे तो छः सात बार हेड आएगा। तो ये हो गया एक तरीके से। आप ये in simple terms probability distribution हमें बताता है अलग अलग आउटकम्स वैल्यूज़, मतलब जो भी वैल्यूज़ या आउटकम्स यानी जो रिजल्ट आएगा एक एक्सपेरिमेंट का या फिर रैंडम प्रोसेस का, तो वो वैल्यू और आउटकम हमें बताने का काम करता है प्रोबेबिलिटी। एक तरह से अनुमान लगाना, वही तो है probability distribution के ये अंदर डिस्क्रीट probability distribution आता है जिसमें हमें बाइनोमियल और पॉइजन दोनों ही करना है। तो अब हम देखेंगे एक एक करके। सबसे पहले binomial distribution, जिसको हम बर्नौलीज डिस्ट्रीब्यूशन भी कहते हैं बिकॉज ये बेस्ड है बर्नौलीज प्रोसेस पे। अब जो बाइ binomial distribution है ये एक डिस्क्रीट probability distribution है जो कि अभी हमने देखा, और ये हमें बताता है सिर्फ दो पॉसिबिलिटीज़ को, क्या होगा सक्सेस होगा, फेल होगा, यस नो, बस यही बताने का काम करेगा अपना जो इसका रिजल्ट है। तो ये बाइनोमियल का काम है। There are two parameters N और पी जो इम्पोर्टेंट है, अभी हम इसको भी समझते हैं, आपको ऐसे नहीं समझ आएगा, आप डायरेक्ट फॉर्मूले पे आइए। यहाँ पे ये रहा फॉर्मूला। अब यहाँ पे जो फॉर्मूला देखे कंफ्यूज मत होइएगा, बिकॉज यहाँ पे जो मैंने ये एक्स डाला है, यहाँ पे लोग आर आर भी डालते हैं, नीचे भी आर, तो इसके अलग-अलग फॉर्मूले बनाते हैं। तो सबसे एक तो ये आप फॉर्मूला पहले देख लीजिए, पी होगा, पी के अंदर ना मेनली आप कंफ्यूज हो रहे हो तो ऐसे एक्स जो है, एक्स लिखा आपने, इक्वल टू आर लिख दो बस, बाकी यहाँ पे सी एन और यहाँ पे आर, पी के ऊपर आर और क्यू के ऊपर एन माइनस आर. ये वाला इक्वेशन आपने बहुत जगह देखा होगा, मैंने अब ये लिख दिया था इसलिए मैंने ये नहीं लिखा क्योंकि ये आपको देखने में सिंपल लगेगा। अब यहाँ पे ये आर क्या है, मतलब वो बोलना चाहता है कि एक्स की वैल्यू जो होगी वो जीरो वन टू थ्री कुछ भी होगी, तो वो मतलब है तो वो आर के वैल्यू, बट वहाँ पे पुट करना हम एक्स के बाद ही। तो पी जो होगा ब्रैकेट में एक्स इक्वल टू वन या टू या थ्री या फोर वो हम पुट करेंगे, और जो ये आर की वैल्यू होगी ना वहाँ पे भी वही वैल्यू आ जाएगी, ये बॉक्स वाली। अब फॉर्मूला ध्यान से आपको ये समझना है, ये तीनों मैंने लिखा, आपको तीन नहीं लिखना, आपको सिर्फ एक ही लिखना, पी एक्स सिंपल सा आप लिख दो और बाकी का फॉर्मूला लिख दो। अब क्या क्या आपको ये फॉर्मूला याद करना है, मेनली जो सी के ऊपर है वो एन है, नीचे क्या है वो एक्स है। अगर आप आर करोगे तो आर भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, एक्स यहाँ पे आर लिख सकते हो और यहाँ पे भी आर लिख देना, बस इतना सा है। तो अलग अलग जगह पे अलग अलग हमें ये फॉर्मूला देखने को मिलता है। अब आते हैं मेन मुद्दे पे, इसका फॉर्मूला लिखा। सबसे पहले ना एन पी ये सब हमें पता करना होता है, तो उसे उसके लिए ना पता तो करेंगे, बट यहाँ पे जो एन सी एक्स देख रहे हो ना, इसके लिए ये रहा स्पेसिफिक फॉर्मूला। इसको जब भी आप कैलकुलेट करोगे ना तो पूरा इक्वेशन के साथ नहीं कर सकते हो, इसीलिए इसका बना रखा है कि एन, और यहाँ पे आप देख ही सकते हो पूरा इक्वेशन फैक्टोरियल और x factorial, n minus x का फैक्टोरियल यहाँ पे। तो ये जो आप आई देख रहे हो फैक्टोरियल, और कुछ जगह ऐसे फैक्टोरियल बनाए जाते हैं। तो यही था कि अलग-अलग जगह पे अलग-अलग साइट पे अलग-अलग फॉर्मूले आपको देखने को मिल जाएंगे। तो हमें ये भी निकालना है और ये निकालना है, तब जाकर के हमारा पूरा इक्वेशन निकलेगा। कैसे होगा अब देखते हैं। यहाँ पे binomial distribution, तो इसके अंदर ना हमें जो है मेथड्स दिए हुए हैं, जैसा मीन, स्टैंडर्ड डेविएशन और वेरिएंस। मीन जो कि एनपी को हम बोलेंगे, स्टैंडर्ड डेविएशन जिसको हम सिग्मा से रिप्रेजेंट करते हैं, under root N P Q, और वेरिएंस तो हमें पता ही है, सिग्मा का स्क्वायर कर दो तो सिग्मा यहाँ पे यानी स्टैंडर्ड डेविएशन का स्क्वायर कर दो तो एन पी क्यू जो है वो रूट के बाहर। तो बस इतना आपको जो है वो ध्यान में रखना है। अब हर तरह के क्वेश्चन जो है वो आप कर लोगे। एक तो इनको आपको ध्यान में रखना है, जिसमें से एन तो आपको पता ही है, एन जो है नंबर ऑफ एक्सपेरिमेंट, पी जो है वो सक्सेस है, मैंने आपको बताया नहीं, बता देता हूँ, एक्सपेरिमेंट से पी जो है वो सक्सेस है। जो आप एक बार टॉस उछाल रहे हो और बोला जा रहा है कि मतलब हेड आएगा तो हेड आया तो सक्सेस हुई हमारी, और नहीं तो फेलियर हुआ। क्यू जो होता है फेलियर होता है, और इसी को हम वन माइनस पी कहते हैं, याद रखना। क्यू की वैल्यू क्या है, वन माइनस पी। पी अगर निकल गया तो क्यू तो आराम से निकल जाएगा, वन माइनस कर दो पी से बस। अब आते हैं क्वेश्चनों पे, अब आपको अच्छे से समझ आएगा। उससे पहले एप्लीकेशन यहाँ पे पढ़ सकते हो। प्रॉपर्टीज़ में यही सब आएंगे, ये जो आप देख रहे हो ना, ये सब, ये सब प्रॉपर्टीज़ में लिख लेना। यहाँ पे लिख रखा मैंने पेन से भी। It provide two possible outcome, yes no, success failure, और binomial binomial distribution is use to model the number of defective items एक sample from a production line. Production line के अंदर जो सैम्पल्स है उसमें कितना डिफेक्ट आ रहा है, तो ये सब पता लगाने के लिए, पोलिंग और सर्वेइंग के लिए एस्टिमेट करना कितने पॉपुलेशन ऑफ लोग जो है वो पोल उस पर कर रहे हैं, वोट कर रहे हैं एक तरीके से। It also use in finance and economics में, जिसमें हम पहले से पता कर सकते हैं स्टॉक प्राइस क्या चल रहा है, इंक्रीज होगा डिक्रीज होगा, सब कुछ। आते हैं क्वेश्चन पे। अरे यार क्वेश्चन तो आपको सही से दिख नहीं रहा होगा, बट कोई दिक्कत नहीं। क्वेश्चन में ये पूछा गया था binomial distribution के यूज़ बताओ, तो अभी तो मैंने आपको बता दिया, यूज़ हमने देख लिया, प्रॉपर्टीज हमने देख लिया। क्वेश्चन ये, नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि Poisson Distribution जो है वो लिमिटिंग केस है binomial distribution का, तो इसका आंसर होगा हाँ है, बिकॉज अभी आपने पॉइजन पढ़ा नहीं है। binomial distribution एक छोटे रेंज के लिए, हम मतलब कि एक नंबर्स होते हैं ना कि हेड टेल में अगर बात करें कॉइन्स को तो हज़ार दस हज़ार इतना बार उछाल रहे हैं, तो ये सब मतलब कैलकुलेट कर सकते हैं। बट उससे भी ज़्यादा लाख दो लाख में अगर करेंगे तो वो आ जाता है पॉइजन। जो binomial distribution है वो कन्वर्ट हो जाता है पॉइजन में, और पॉइजन का जो है सक्सेस रेट कम होता है, मतलब वो चीज़ का होने का चांसेस जो है वो कम हो जाता है, बिकॉज ज़्यादा बार और कर रहे हैं हम उस चीज़ को। तो जो मीन है binomial distribution का वो चालीस दिया हुआ है, और स्टैंडर्ड डेविएशन जो है वो छः दिया हुआ है, यानी सिग्मा सिक्स हो गया, और यहाँ पे binomial distribution जो है वो है चालीस। तो अभी आपको समझ आएगा यहाँ पे एकदम अच्छे से। तो सबसे पहले यहाँ पे Poisson Distribution जो है वो है, बिकॉज बाकी के क्वेश्चन हो गए थे, और ये लिमिटिंग केस है binomial distribution का। अब आते हैं मेनली जो है क्वेश्चन में, एक तो चालीस दिया हुआ था जो कि हमारा मीन था, और मीन क्या होता है हमने पढ़ा है, एनपी को ही हम बोलते हैं मीन।
और स्टैंडर्ड डेविएशन था छः और स्टैंडर्ड डेविएशन किसको हम कहते हैं? एन पी क्यू को कहते हैं। तो यानी एन पी हमारे पास है तो यहाँ से हम क्यू निकाल सकते हैं सिंपल सा, तो एन पी क्यू हमारा मिल जाएगा। तो आते हैं इसको भी सॉल्व करते हैं। तो, तो हमने क्या किया, सबसे पहले यहाँ पे जो सिग्मा है उसको हमने लिखा फॉर्मूले को उसके, और कितना दे रखा है, सिक्स दे रखा है। तो हमने क्या किया, दोनों जगह स्क्वायर लगा दिया ताकि रूट हट जाए। तो स्क्वायर लगाने से रूट हट गया और इसका वैल्यू बढ़ गया, थर्टी सिक्स हो गया। उसके बाद हमने क्यू को यहीं पर रखा, बाकी को उधर ले गए, और उधर ले जाएंगे तो जो एन पी था वो तो चालीस था, तो मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो फाइनली जो है वो हमारा निकल आएगा। तो Q equal to thirty six by forty, zero point nine आ गया। अब जो ये Q zero point nine आया ना, तो Q हमें पता है वन माइनस पी होता है, तो वन माइनस पी यानी P वाला जो वैल्यू है वो अब यहाँ पे हमारा निकल गया। वन माइनस ज़ीरो पॉइंट नाइन करेंगे तो ज़ीरो पॉइंट वन, तो P भी हमारा फाइनली निकल आ गया, Q निकल आ ही गया था, बिकॉज मैंने अभी बताया था ना Q equal to one minus P होता है। तो P पता है तो Q निकाल दोगे, अगर Q पता है तो P निकाल दोगे आप। अब ये हो गया तो N बच गया, तो N निकालने के लिए क्या करोगे, एन पी चालीस दे रखा है, जिसमें से N को यहीं पे रखेंगे और P को उधर ले जाएंगे, क्योंकि P हमें पता चल चुका है जीरो पॉइंट वन होता है। क्वेश्चन में ये बोला गया था कि एन पी क्यू निकालने के लिए, बस ये था, एक तरह का क्वेश्चन था और ये लास्ट ईयर आया हुआ है। और दूसरे तरह का क्वेश्चन वो इस तरीके से आता कि अगर दस कॉइन को हम आप थ्रो करोगे, उछालोगे, तो कितनी बार प्रोबेबिलिटी है कि तीन हेड आएंगे। तो उसके लिए हमें एन पता है कि दस बार हमने उछाला, पी पता है बिकॉज हेड टेल होता है तो वन बाई टू। पॉसिबिलिटी क्या है, पॉसिबिलिटी वन बाई टू ही तो होगी। दो इस वजह से मैंने यहाँ पे लिखा बिकॉज हेड और टेल, और ऊपर वन इसलिए लिखा बिकॉज हमें सिर्फ हेड का चाहिए। तो हमारा जो है वो Q equal to one minus P हो जाएगा, तो हम P हमें पता चल चुका है तो Q हम निकाल लेंगे। तो आपको ये ध्यान रखना है, कभी भी हेड के बारे में आए तो ऐसे ही आप करना और आपका जो है Q तक निकल आएगा। अब इक्वेशन में हम पुट करेंगे, यहाँ पे जो आप x देख रहे हो ना, तो x इक्वल टू थ्री लिख देना और p और ब्रैकेट में ऐसे ही, और ये फाइनली इक्वेशन लिखना। X की जगह पे थ्री पुट करो, थ्री पुट किया, ऊपर थ्री पुट करो किया, इधर इधर किया हमने। N दस था तो दस यहाँ पे लिखा, यहाँ पे दस लिखा। Q वन बाई टू था लिख दिया हमने, P भी जो वन बाई टू था तो वो भी लिख दिया हमने, ख़त्म। अब आते हैं सॉल्व करते हैं। सबसे पहले आपको ये सॉल्व कर लेना है, देन आप इसको इसको सॉल्व कर लोगे। तो इसको सॉल्व करने के लिए टेन बाई यहाँ पे सी थ्री है। अब इसके लिए मैंने आपको बताया था सबसे पहले एन फैक्टोरियल अपॉन में एक्स फैक्टोरियल और एन माइनस एक्स का फैक्टोरियल, तो एन की जगह दस लिखा, ये मार्क भी ना, आ, फिर यहाँ पे थ्री फैक्टोरियल लिखा और टेन माइनस थ्री फैक्टोरियल लिखा। अब सिंपल से ये है ना कि ये फैक्टोरियल क्या है, फैक्टोरियल मतलब ten minus nine minus eight minus seven minus six, इसी तरीके से फैक्टोरियल काम करता है। थ्री है तो थ्री से पहले आ जाओ, थ्री टू वन तक आ जाओ, ये हो गया पूरा कंप्लीट। तो ten factorial, three factorial, ten minus three factorial, कुछ हमने इतना लिखा बिकॉज यहाँ पे टेन माइनस थ्री सेवन आएगा, तो हमने कुछ किया कि ten nine eight seven, seven पे फैक्टोरियल बना दिया ताकि ये दोनों कट जाए, और थ्री थ्री जा नाइन और टू फोर जा एट, तो फोर थ्री जा ट्वेल्व और ये रहा टेन, तो वन ट्वेंटी आ जाएगा। तो इसका वैल्यू की जगह पे हम लिखेंगे वन ट्वेंटी, और ये देखोगे ना तो दोनों सिमिलर है, one by two one by two, तो वन बाई टू अगर हम ये माइनस भी करेंगे, दस में से तीन गया सात और ये तीन जो है वो आ जाएगा तो दस हो जाएगा अगेन। वन बाई टू का अगर हम टेन टाइम्स करेंगे तो वो आएगा आपका वन जीरो टू फोर। बस इन दोनों को कट करना है, आपका जो है वो आ जाएगा तीन हेड्स के लिए। अब यहाँ पे आते हैं Poisson Distribution. Poisson Distribution एक डिस्क्रीट probability distribution, ये बहुत सिंपल है, उससे बहुत ईजी है वो। ये तो आपको थोड़ा बहुत टफ लगा होगा फॉर्मूला याद करना में, ये बिल्कुल ही नहीं है, एकदम सिंपल सा है। Which can be used to find out the probability of a single event occurring in a given number of times in an interval of time. मतलब एक घंटे के अंदर या एक दिन के अंदर, जैसे कि आ, मैं किसी भी चीज़ का आप कर सकते हो कि मतलब कि आ, कोई एक गाड़ी है, वो गाड़ी एक दिन के अंदर इस ट्रैफिक को कितनी बार क्रॉस किया या इस रोड से कितनी बार गई। इसके अलावा एक्सीडेंट्स एक पर्टिकुलर जगह पे कितनी बार हुए, एक पेज जो हम टाइप करते हैं लैपटॉप में तो कितना एरर आया, तो ये सब है। इसी को जो है वो हम निकालने के लिए Poisson Distribution का यूज़ करते हैं, बिकॉज यहाँ पे पर पेजेस आ गया, यानी सौ दो सौ पेज होंगे और कितना मिस्टेक्स होगा, तो ये भी तो सोचो। तो इसकी जगह बाइनोमियल को ना लगा करके पॉइजन का लगाने का मतलब कि बड़ा डाटा हो, एक मंथ के अंदर कितना, सिटी के अंदर या वन ईयर के अंदर, अगर कम लग रहा हो तो ज़्यादा कर देना, टू ईयर टेन ईयर कर देना, ताकि बड़ा डाटा के लिए हम करेंगे पॉइजन को। फॉर्मूला क्या है, फॉर्मूला ये रहा, फॉर्मूला ये रहा, दो फॉर्मूले का ज़्यादा यूज़ करते हैं लोग। जनरली क्या होता है, कोई कोई लोग एम यहाँ पे लिखते हैं, कोई कोई लैम्डा लिखते हैं, तो कंफ्यूज बिल्कुल मत होना, दोनों सही है फॉर्मूला, आपको जो सूटेबल लगे आप वो पढ़ लेना। तो आते हैं नीचे, और यहाँ पे m और x मैंने आपको बता दिया, m और ये लैम्डा, ये लैम्डा जो होता है ना वो मीन होता है। अब ये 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 मत कंफ्यूज होना, m भी मीन होता है, लैम्डा जो होता है ये भी मीन होता है। मीन को हम बोलते हैं एक्स बार, और अभी हमने देखा मीन का एनपी को ही तो मीन बोल रहे थे, तो ये बस आपको ध्यान रखना था। और इसका वैल्यू आपको मिलेगा, जो लैम्डा है मीन है, इसका वैल्यू आपको मिलेगा, और ई का वैल्यू ये रहा, ये याद रखना है आपको, ये हमेशा इसी का यूज़ करोगे आप, ई उसके ऊपर जो पावर है वो आपको मिलेगा एम, ये दोनों एम का एक ही वैल्यू होगा। अब प्रॉपर्टीज़ यहाँ पे आप पढ़ सकते हो, ये बहुत सिंपल सा है।
यहाँ पे देखो ये यही चीज़ समझा रहा था, मीन वेरिएंस लैम्डा तीनों चीज़ें एक ही होता है इसके अंदर, पॉइजन के अंदर। क्वेश्चन ये है कि प्रोबेबिलिटी बताना है कि इंडिविजुअल सफ़र कर रहा है एक एडीआर से, स्वाइन फ्लू के वैक्सीन की वजह से, इस 0.002। Find the probability that out of 1000 individuals exactly दो और एटमोस्ट टू से आपको करना है। तो एग्जैक्टली टू का मतलब कि वो टू आपने डायरेक्ट पुट किया, एटमोस्ट टू यानी दो और दो से ज़्यादा ना, नहीं दो और दो से कम एटमोस्ट। तो आपको जनरली आपको मैं आपको बताता हूँ अभी, दो से पहले जितनी बार भी है वहाँ तक आना है। कैसे करोगे? सबसे पहले तो एग्जैक्टली टू का सुनो। सबसे पहले आपको एन पता है वन थाउजेंड, पी पता है, पी वही पॉसिबिलिटी चांसेस सक्सेस का मतलब इतने लोगों का हुआ है। एडीआर जो है वो स्वाइन फ्लू वैक्सीन का zero point zero zero two आया है वन थाउजेंड इंडिविजुअल्स में, तो ये आ गया पी। अब मेनली जो है सबसे पहले आपको क्या करोगे, एन मिल गया, पी मिल गया, तो हमारा मीन क्या होता है यानी लैम्डा क्या होता है, एन पी हम कहते हैं। तो एन और पी दोनों आपस में मल्टीप्लाई कर दो, आ जाएगा। तो यहाँ पर टू आ जाएगा जो कि हमारा एम और लैम्डा है। तो यानी दोनों फॉर्मूला जो आपने ऊपर देखा, यहाँ यहाँ पे टू पुट कर दो या फिर लैम्डा लैम्डा की जगह पे टू पुट कर दो, ठीक है। आपको अच्छे से समझ आ गया होगा अब। तो मैंने एक बेसिकली जो पहला फॉर्मूला था एम वाला उसको उठाता हूँ और यहाँ पे एक्स की जगह पे टू लिखता हूँ और यहाँ पे भी जो है वो ई के पावर माइनस टू आ जाएगा, बिकॉज एग्जैक्टली टू काम कर रहे हैं ये टू, इसीलिए मैंने यहाँ पे एक्स की जगह पे टू लिखा है। अब एम की जगह पे वो ये दूसरा वाला टू है, ये वाला टू है ये, बिकॉज ये हमने वैल्यू निकाला है। अब टू पुट किया, अब यहाँ पे जो देख रहे हो ना एक्स के बगल में ये फैक्टोरियल है, तो टू का फैक्टोरियल टू मल्टीप्लाई वन आएगा, तो इसलिए सिर्फ टू ही लिखा। अब टू से टू कटेगा तो टू ई की पावर माइनस टू, आपको ये समझ आ गया। तो थोड़ा सा मैंने यहाँ पे क्या किया था कि एक और टू, इसको आप ध्यान में मत रखो। तो F S X equal to two, तो इसकी जगह पे अब आते हैं तो टू मल्टीप्लाई, अभी मैंने आपको बताया था ई की वैल्यू ये रही, उसके पावर माइनस टू, तो इसका कैलकुलेट करने के लिए आपको कैलकुलेटर जरूर चाहिए और कैलकुलेटर अलाउ होता है इस एग्जाम में, तो आपको ले जाना पड़ेगा। और टू से फिर मल्टीप्लाई कर दो, जब इसकी पावर ओपन कर लिया उसके बाद मल्टीप्लाई करो, आपका जो आंसर आएगा अप्रोक्स में आप लिख के आ जाना। टू वन जीरो, इन सब का बताना है बिकॉज यहाँ पे एटमोस्ट टू लिखा हुआ है, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, F x equal to zero, X equal to one, X equal to two, three, four, five, six, seven, eight, ये बाइनोमियल में भी आता है और इसमें भी आता है, तो ध्यान रखना है आपको। तो सबसे पहले आपको फॉर्मूले फॉर्मूले लिख देना है और आपने एक तो निकाल लिया, जैसे कि यहाँ पे निकाला आपने दो के लिए निकाला था तो क्या आया था यहाँ पे, टू ई के पावर माइनस टू आया था। टू क्यों आया था, बिकॉज जो है यहाँ पे हमने टू पुट किया था, नीचे टू पुट किया था। अगर समझो फॉर्मूले में यहाँ पे जीरो पुट कर दिया तो जीरो पुट करने से क्या होगा, जीरो पुट करने की वजह से सिर्फ और सिर्फ ई के पावर माइनस टू बचेगा। सेकंड वाले में वन पुट किया, वन पुट करने से क्या होगा कि ये जो आप देख रहे हो एम की वैल्यू यहाँ पर टू रहेगी, नीचे वन रहेगा, तो वन ऊपर कुछ काट नहीं पाएगा और टू रहेगा, और यहाँ पे जो है यहाँ पे टू रहेगा। समझ आना ना आपको। और तो यहाँ पे जो है जनरली आपका जो है ये वाला आ जाएगा टू ई के पावर माइनस टू, और टू के लिए भी करोगे तो टू ई के पावर माइनस टू। एक बार चेक कर लेना फिर भी, अगर ऐसा नहीं समझ आ रहा हो तो आपको डायरेक्ट ये फॉर्मूला लिखना और साइड में जो है एक लाइन बना करके वहाँ पे सॉल्व कर लेना। थोड़ा मैंने जल्दीबाजी में किया है तो। और यहाँ पे five x equal to minus two, तो आपका वैल्यू आ जाएगी डायरेक्ट। इससे फिर क्या होगा कि फाइव ई के पावर माइनस टू आ जाएगा और इसके बाद मल्टीप्लाई कर दोगे तो आपका आंसर आ जाएगा। तो डायरेक्ट जो है वो एटमोस्ट टू का ये आ गया वैल्यू। तो आपको आई थिंक लॉजिक समझ आ गया कि किस तरीके से करना है। कोई भी मिस्टेक्स हुआ होगा तो आप देख लीजिएगा, बिकॉज अभी मैं यहाँ पे करने बैठूंगा तो वो थोड़ा टाइम लग जाएगा। डिफाइंड सैम्पलिंग पे आता है। सैम्पलिंग एक प्रोसेस होता है जिसमें फिक्स नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन जो होते हैं, फिक्स होते हैं नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन जो कि लेते हैं हम लोग randomly from a large population. एक पॉपुलेशन है, पॉपुलेशन के अंदर से हम लोग क्या कर रहे हैं, हम लोग फिक्स नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन ले रहे हैं। इन लोगों से मतलब एक तरीके से हम डाटा ले रहे हैं, किसी से भी ले सकते हैं, तभी तो यहाँ पे रैंडमली लिखा हुआ है, किसी से भी ले रहे हैं। और उसको किस लिए ले रहे हैं, तो रिसर्च के लिए ले रहे हैं एक पॉपुलेशन से। तो सिंपल सा मैंने आपको बता दिया, सैम्पलिंग यही होता है। दो तरह का होता है, प्रोबेबिलिटी और नॉन प्रोबेबिलिटी। अब आते हैं इनके टाइप्स पे। प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग में मतलब ना एक जो ग्रुप है बहुत सारे इतने सारे लोग हैं तो रैंडमली सिलेक्ट कर लेंगे, कोई भी आ जाओ, तो सभी मेंबर्स का चांसेस बनता है कि वो सिलेक्ट हो जाएंगे डाटा देने के लिए। नॉन प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग के अंदर जो होता है स्पेसिफिक लोगों को ही हम लोग चुनते हैं, जैसे कि आगे वाले आ जाओ या पीछे वाले या बीच वाले, तो यहाँ पे जो है वो हर एक मेंबर्स को नहीं मिला चांसेस। अब आते हैं इस वाले में, जो मेथड है इन्वॉल्व करता है randomly selecting individual from the population. अभी हमने देख लिया, इसमें नहीं होता। अब आते हैं नीचे, इसके अंदर अलग-अलग आपको पढ़ना है, simple, random sampling, stratified, systematic, इसमें जजमेंट और क्योटा। जो सिंपल सिंपल वाले थे वो मैंने लिखे हैं ताकि आपको ईजिली पढ़ पाओ। सिंपल रैंडम सैम्पलिंग के अंदर क्या होता है, हर एक मेंबर जो है पॉपुलेशन का वो इक्वल चांसेस रखता है कि मैं सिलेक्ट हो जाऊंगा। बिकॉज एक तरह का लॉटरी समझ लो, एक लॉटरी लिया, एक डब्बा रखा हमने, लोग खड़े हैं, किसी का भी नाम आ सकता है, सबका अगर सौ लोग हैं और ये डब्बे के अंदर सौ पर्चियां हैं तो सभी का इक्वली चांस तो हुआ, कोई भी आ सकता है।
और इसका एडवांटेज तो यही है कि हर एक मेंबर जो है वो आ सकता है डाटा देने के लिए, और लिमिटेशन ये है कि may not capture a whole group, एक पर्टिकुलर जो ग्रुप है वो कैप्चर नहीं कर पाते हैं कि ये इसको आना चाहिए, नहीं, ये रैंडमली होता है, वही आ जाएगा जिसका भी नाम आ जाए। स्ट्रेटिफाइड रैंडम सैम्पलिंग के अंदर पॉपुलेशन आर डिवाइडेड हो जाएंगे जेंडर, एज, इनकम, अलग अलग जॉब, इन सब बेसिस पे, और उनसे जो है हम डाटा लेते हैं। एडवांटेज ये है कि मोर प्रिसाइज एस्टिमेशन मिलेगा उस चीज़ का जो भी हम अपना काम कर रहे हैं, जिस चीज़ के लिए हम डाटा कलेक्ट कर रहे हैं, तो प्रिसाइज एस्टिमेशन यानी वैल्यू हमें मिलेगी। बट लिमिटेशन यही कि कि इंफॉर्मेशन जो है वो लैक कर सकता है वो देने में, जो भी कम एज वाला हो या ज़्यादा एज वाला हो वो, तो बस यही है। सिस्टमिक सिस्टमेटिक सैम्पलिंग के अंदर यह है कि अरेंज करते हैं असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में और रैंडमली ले लेते हैं लोगों से सैम्पल्स को। एडवांटेज ये होता है कि ये एक सिंपल और सिस्टमेटिक अप्रोच में सैम्पलिंग हुआ, लेकिन लिमिटेशन ये होता है कि pattern in sampling frame which may introduce bias if not accounted for. तो एक वो जो है वो जिम्मेदार है, उसने सही से वो दी किया है जो भी वो डाटा प्रोवाइड करवा रहा है, नहीं हुआ तो फिर ये इसका लिमिटेशन हो गया, नहीं होगा तो दिक्कत आ जाएगी फिर आपको करने में जो आप सैम्पलिंग कर रहे हो। तो नॉन प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग टेक्निक, इसके अंदर जजमेंट सैम्पलिंग आप समझ ही रहे होंगे, बिकॉज उसमें जो हम किसी को भी कर रहे हैं तो इसमें स्पेसिफिक लोग को चुनना पड़ता है। कैसे जजमेंट सैम्पलिंग में रिसर्चर्स क्या करते हैं, सिलेक्ट करते हैं पॉपुलेशन मेंबर्स को जो अच्छे good prospect for accurate information जिनके पास होती है उनको सिलेक्ट करते हैं। क्वार्टर सैम्पलिंग के अंदर डाटा को कलेक्ट करो होमोजीनियस ग्रुप के द्वारा, मतलब कुछ मेल से, कुछ फीमेल से, कुछ इस वाले एज से, कुछ उस वाले एज से, बस ऐसे। हाइपोथेसिस टेस्टिंग पे आते हैं जो कि इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ध्यान से सुनना है। टेस्टिंग के बारे में बात करें, हाइपोथेसिस क्या होता है, एजम्पशन होता है, हमने एज्यूम किया किसी चीज़ को कि हाँ आज बारिश हो सकती है, हाँ तुमने मेरा खाना खाया है, जो फैमिली मेम्बर्स में तुमने मेरा चॉकलेट खा लिया, एक एज्यूम करते हैं, हमें पता नहीं होता वो चीज़ का, तो वो हाइपोथेसिस होता है। अब आते हैं हाइपोथेसिस टेस्टिंग क्या होता है। अ हाइपोथेसिस इज अ स्टेटमेंट, ये एक तरह का स्टेटमेंट होता है, एक एजम्पशन होता है जिसको हम टेस्ट करते हैं कि वो सही है, जो हम एज्यूम कर रहे हैं, जो हमने स्टेटमेंट दिया है क्या वो सही है, उसको पता करने का काम होता है हाइपोथेसिस टेस्टिंग का।
एक पॉपुलेशन के अंदर, किसी चीज़ के अंदर, किसी चीज़ का भी प्रेडिक्शन आप ले लो कि हमने ये प्रेडिक्ट कर लिया कि हाँ आज इंडिया जीतेगा या आज ये होगा, हमें लगा, फील हुआ, मतलब हमने हाई, ये एक तरह का ये हाइपोथेसिस हुआ, एजम्पशन हमने कर लिया। वो कैसे पता चलेगा? तो उसके लिए रिजल्ट आएगा तब। हमने तो बस ऐसे ही उसको प्रेडिक्ट कर लिया ना कि हाँ ये एक स्ट्रॉन्ग टीम है, ये एक वीक टीम है, तो आराम से तो इंडिया जीतेगी, तो वही है। तो टेस्टिंग होगा और जब फाइनल मैच ख़त्म होगा तब पता चलेगा कि अच्छा हमने सही बोला है या गलत बोला है, वो रिजल्ट के बाद आएगा। To test the validity of the assumption about the population parameters, तो जो टेस्ट हम करेंगे वैलिडिटी के लिए, जो हमने एजम्पशन किया है क्या वो सही है, उसके लिए क्या क्या पैरामीटर्स है कि एक सैंपल लो, ड्रॉन करो फ्रॉम द पॉपुलेशन और उसको एनालाइज करो। जो रिजल्ट आएगा एनालाइज करने के बाद वो डिसाइड करेगा कि आपने एजम्पशन जो करी है वो सही की है गलत की है। जैसे कि एक जज हो गया और ये रहा मुजरिम, तो जज ने सबसे पहले ये सोचा कि अरे यार ये ठीक बंदा है, इसने जुर्म नहीं किया है। लेकिन जब वकील सब इनको देने लग गए डॉक्यूमेंट्स एक से एक और बताने लगे कि हाँ इन्होंने ही जो है वो मर्डर किया है, तो through paper through video source के ज़रिए पहले तो इन्होंने ऐसे ही एजम कर लिया था, बट जब सब कुछ एनालाइज करने के बाद सीसीटीवी हर चीज़ देखने के बाद पता चला कि नहीं ये तो दोषी है, इस यही है क्रिमिनल, तो वो उस टाइम पे गलत हो जाएगा। अगर उसने एज्यूम किया था कि नहीं यही है, ये क्रिमिनल ही होगा, तो उसका एजम्पशन जो है वो ठीक हो गया, उसका हाइपोथेसिस ठीक हो गया। आफ्टर रिजल्ट नल हाइपोथेसिस क्या होता है अब ये समझते हैं। जो हाइपोथेसिस है इसको हमें एज्यूम करना है कि हाँ ट्रू, मतलब सही एज्यूम करना है उस चीज़ को। अ, जैसे कि आप मतलब किसी चीज़ का कोई भी प्रेडिक्शन ले लो, आप कुछ भी प्रेडिक्ट कर दो कि हाँ मैं एज्यूम कर लेता हूँ कि जो ये चोर, ये इसी ने चोरी किया है, पहले तो आपने ये कर लिया। Allot it may be either true और फॉल्स, वो गलत भी हो सकता है, वो चोर नहीं भी हो सकता है, बेस्ड ऑन सैम्पल डाटा। हमारे डाटा के अकॉर्डिंग वो पता चलेगा कि पूरा हमें डाटा को एनालाइज करेंगे उसके बाद ही तो वो रिजल्ट पता चलेगा, लेकिन हमें पहले तो एज्यूम करना पड़ेगा ना कि हाँ ये चोर हो सकता है। तो नल हाइपोथेसिस डायरेक्ट बोलता है कि अरे समझ लो वो चीज़ है, ट्रू में समझो, सही वे में लो उस चीज़ को, बाद में भले गलत हो जाए। और जो दूसरा वाला है ना वो इसके अपोजिट है, वो वो कहता है कि आ, वो चोर ही होगा, इसने अगर सोचा कि वो चोर नहीं होगा, उसने सोचा होगा वो चोर होगा, इस तरीके से अपोजिट चलता है। हाइपोथेसिस टेस्टिंग रिक्वायर होती है इसके अंदर डेटा जो नल हाइपोथेसिस है ये कंसिडर करता है कि ट्रू अनटिल जब तक वो प्रूव ना हो जाए गलत, तब तक वो ट्रू पे ही रहेगा।
On the basis of result observe from the sample data. तो रिजल्ट के बेस पे पता चलेगा कि हाँ वो सही है नहीं है। तो जो एच नॉट से इसको डिनोट किया जाता है एच जीरो से, जिसमें U equal to U naught, U greater than U naught और इक्वल, और यू जो है वो लेस देन और U equal than U naught. U क्या है, पॉपुलेशन मीन है, यू नॉट जो है hypothesized value of mu which is assume, जो एज्यूम किया है। अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस, जो hypothesis conclude to be true if ऐसा हाइपोथेसिस जो आप कह रहे हो कि ये सही है लेकिन वो नल हाइपोथेसिस गलत हो चुका है वहाँ पे, तब आप बोलोगे कि हाँ अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस में वो सही है। उस, उसने बोला कि वो चोर है, अब रिजल्ट आया पता चला कि वो गलत है, तो अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस में कि वो हाइपोथेसिस ट्रू होगा, बिकॉज ये अपोजिट चलता है। अगर हम बात करें इक्वेशन के तौर पे कि नल हाइपोथेसिस में म्यू जो होगा म्यू नॉट के इक्वल होगा तो इसमें नॉट इक्वल होगा, उसमें ग्रेटर देन होगा तो इसमें स्मॉलर देन होगा, इस तरीके से चलता है। फॉर्मुलेट करना अगर हाइपोथेसिस का तो सबसे पहले आपने एक डिजीज सोच लिया कि हाँ इतने लोग हैं, इनमें ये डिजीज हो सकता है नहीं हो सकता, आपने एक तरीके से एज्यूम किया, एक कोई कुछ भी आप एक्सपेक्ट प्रॉब्लम एज्यूम कर सकते हो जिस पर भी आपको काम करना है, हाइपोथेसिस बना रहे हो। स्टेट द नल हाइपोथेसिस और अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस। तो नल हाइपोथेसिस में तो आप कहोगे कि हाँ डिजीज हुआ है इन इन लोगों को इस वजह से, तो उसके लिए इस्टेब्लिश रिजेक्शन रीजन, सबसे पहले रिजेक्शन जो रीजन्स है कि किस वजह से जो है वो रिजेक्ट हो सकता है वो सब इस्टेब्लिश करो। उसके बाद सिलेक्ट करो टेस्ट, और ये टेस्ट कौन कौन से होते हैं, T test, Z test, F test, anova, ये सब जो है वो किए जाते हैं, तब पता चलता है। अब आते हैं वही उन्हीं टेस्ट पे। तो अब आपको समझ आ गया t test हम क्यों करते हैं। t test जो कि हाइपो, क्या यार मैं भी कंफ्यूज हो रहा हूँ, हाइपोथेसिस टेस्टिंग जो है उसको कंप्लीट करने के लिए हमें t test की ज़रूरत पड़ती है। t test जो कि एक पैरामेट्रिक टेस्ट होता है हाइपोथेसिस टेस्टिंग के लिए, इसको हम लोग स्टूडेंट टी डिस्ट्रीब्यूशन भी कहते हैं, जिसको डेवलप किया था विलियम सीली गॉसेट ने। ये स्पेशली टेस्टिंग किया जाता है सिग्निफिकेंस पता करने के लिए, जो भी मीन वैल्यू में डिफरेंस आ रहा है ना उसका क्या सिग्निफिकेंस है कि मीन वैल्यू में डिफरेंस आ रहा है, तो उसके लिए हम इसका यूज़ करते हैं। और इसमें सैंपल साइज जो होता है वो कम होता है, लेस देन थर्टी होता है, और and when population standard deviation जो होता है वो अवेलेबल ना हो तब हम अप्लाई करेंगे t test का। तो इसलिए एजम्पशन सुन लो, पॉपुलेशन डिस्ट्रीब्यूशन को नॉर्मल एज्यूम करता है जो हमारा t test है। सैंपल आर रैंडम और इंडिपेंडेंट एज्यूम करता है हमारा t test. उसके अलावा सैंपल साइज स्मॉल होना चाहिए तभी होगा ना, यही एज्यूम करते हैं। और पॉपुलेशन स्टैंडर्ड डेविएशन नहीं होगा तभी होगा। अब एक t test जो होता है, one sample t test, two sample t test. One sample t test में कंपेयर करना सैंपल मीन को पॉपुलेशन मीन से। कंपेयर करना मीन को दो अलग अलग सैंपल से। फॉर्मूला आपको तो पढ़ा नहीं होगा फॉर्मूला लिखने के लिए, बिकॉज इन्हीं पे न्यूमेरिकल्स बनते हैं और मे भी बन सकते हैं। अब मैं ये डायरेक्ट नहीं बोलूँगा कि नहीं बन सकते हैं, क्योंकि t test और वो दोनों ही इंपॉर्टेंट है, anova, और इतना टाइम नहीं था कि मैं न्यूमेरिकल्स पे करता, बट अगर आप कमेंट करोगे तो मैं आपको न्यूमेरिकल्स दोनों पे एक एक सॉल्व करके आपको प्रोवाइड करवा दूंगा। T T is equal to mean यहाँ पे माइनस you not upon में एस, एस जो होता है वो स्टैंडर्ड डेविएशन होता है, एन जो होता है वो सैंपल का साइज होता है, मीन ये हो गया और you not आपको मैंने बता ही दिया पॉपुलेशन मीन। अब यहाँ पे आते हैं, यहाँ पे भी आप पढ़ ही सकते हो, एक्स बार जो होता है वो फर्स्ट ग्रुप का मीन, सेकंड ग्रुप का मीन, दूसरा वाला, बिकॉज यहाँ पे क्वेश्चन में ही दिया हुआ है ना कंपेयर करना दो अलग अलग सैंपल से। एप्लीकेशन क्या है, कंपेयर करना treatment group, analyse pre and post interventional data, comparing करना experimental and control group, evaluation करना impact of interventions on public health. ANOVA, ANOVA जो कि पैरामीट्रिक टेस्ट है हाइपोथेसिस टेस्टिंग का, इसको हम लोग एनालिसिस ऑफ वेरिएंस कहते हैं और इसको डेवलप किया था रोनाल्ड फिशर्स ने और इसी वजह से इसको फिशर anova भी बोला जाता है। तो ये आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। It is an extension of T test and Z test. T test और जेड टेस्ट के लिए एक्सटेंशन है और इसका जो यूज़ किया जाता है सिग्निफिकेंस पता करने के लिए जो मीन वैल्यू में डिफरेंस आ रहा है, सेम वैसे ही है। When there is more than two sample group, दो सैंपल ग्रुप और उससे ज़्यादा हो तब भी हम इसका यूज़ कर सकते हैं। Population distribution, normal, sample random and independent, homogeneity of sample, sample में वेरिएंस होगा, वन वे और टू वे anova. ये दो anova होते हैं, एक तो वन वे होता है और एक टू वे होता है। तो ये आपको ध्यान से समझना है। वन वे के अंदर वही जो नल हाइपोथेसिस और अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस जब हम करते हैं तो यही सब आपको बताना है। सो, थोड़ा थोड़ा मैं आपको बता देता हूँ ताकि आपको समझ आ जाए। अब यहाँ पे जैसे कि देख ही रहो वन वे anova, जिसके अंदर एक इंडिपेंडेंट वेरिएबल जो होता है इसका यूज़ करता है। हमारे पास हमारे पास क्या है, सिर्फ एक इंडिपेंडेंट वेरिएबल है और जो है अलग अलग ग्रुप्स में हमें ये करना होता है और इसमें जो है एक से ज़्यादा यानी दो दो से दो इंडिपेंडेंट वेरिएबल्स हैं उनका हमें करना होता है अलग अलग वैल्यूज़ में। अब क्या होता है कि जब हम ये वन इंडिपेंडेंट वेरिएबल है जब हम अलग अलग ग्रुप्स में करेंगे तो जो नल हाइपोथेसिस का रिजल्ट आता है कि जितने भी ग्रुप्स हैं ना उनका जो मीन होता है वो इक्वल आता है, इक्वल सभी जितना भी मीन आ रहा है दस बीस पचास लोगों का जो डिजीज़ हम देख रहे थे, आपको अब समझ आ गया होगा जो हम डिजीज़ कर रहे थे कि कितने लोगों में आया, जो थाउजेंड था, तो मतलब हम ये बोल सकते हैं सभी में जितने लोग हमने किए उन सब में आ गया। पचास लोगों का किया, दस लोगों का किया, पाँच लोगों का किया, सब में आ गया कि हाँ डिजीज़ है इनके अंदर। अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस में नहीं नहीं आया बिकॉज वो अपोजिट चलता है, इसी वजह से। टू वे anova जो होता है इसके अंदर अगर मतलब कि नल हाइपोथेसिस जो होगा वो अगर जो इसने बोला था वो गलत होगा तो हमारा अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस है वो सही होगा। जैसे कि हमने टू वेरिएबल किया, इंट्रैक्शन देखा, एडीआर देखा, जिसमें हमें पता चला नल हाइपोथेसिस क्या हमने एज्यूम तो किया था बट वहाँ पे कोई भी मेन इफेक्ट नहीं आया, कोई भी एडीआर नहीं आया उन लोगों में, बट वहीं पे अल्टरनेटिव में देखा कि आया लोगों के अंदर एडीआर्स, तो ये था। अब इसके जो एप्लीकेशंस हैं, एप्लीकेशन की अगर बात करें तो एक्सपेरिमेंटल रिसर्च, क्वालिटी कंट्रोल और मैन्युफैक्चरिंग में, एजुकेशन और साइकोलॉजी रिसर्च, Social साइंस और biological medical research, market research and consumer studies, इन सब में किया जाता है। anova मतलब मेन जो काम होता है कि जो मेन है उसको डिफरेंस कितना आ रहा है वो पता करने के लिए, तो वो सब मैं आपको नोट्स में प्रोवाइड करवा दूंगा। जो भी आपको बताना था वो सब कुछ मैं आपको बता चुका हूँ और video आपको जल्दी मिल जाएगी।